नमस्कार दोस्तों सस्क्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और दबाईए इस बेल को हमारा लेटेस वीडियो सबसे पहले देखने के लिए जो बिलकुल मुफ्त है नमस्कार दोस्तों जै मातादी फर्ट बेस्ट मैजिक में आपका हर्दिक स्वागत है कैसे हैं आप सब ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जै मातादी जरूर लिखें माता रानी सब का कल्यान करेगी दोस्तों आज हम बात करेंगे साल 2019 में लगने वाले पहले चंदग्रहन के बारे में कि ये चंदग्रहन किन रासियों के लिए सुब और लाब प्रदान करने वाला होगा और किन रासियों के लिए ये चंदग्रहन समाने रहने वाला है हमारे चैनल वर्ट बेस मैजिक को सब्सक्राइब करें साथ ही इस वीडियो को लाइक और सेर अवस्य करें तो आईए शुरू करते हैं दोस्तों 21 जनवरी 2019 को साल का पहला चंदग्रहन लगने वाला है इसी दिन आकास में एक तुल्लब और अद्बुद नचारा भी देखने क को मिलेगा जो की सूपर ब्लड पुल्फ मून का होगा चंदग्रहन एक खगोली घटना है जब प्रत्वी सूर्य और चंद्रमा के बीच आ जाती है तब सूर्य की रौस्नी चंद्रमा तक नहीं पहुँच पाती और चंद्रमा प्रत्वी की छाया में आ जाता है तब चंद ग्रहन पॉस मा की पूर्णिमा के दिन सोंबार को लगने वाला है 21 जनवरी 2019 का चंद ग्रहन सुबह 9 बचकर 3 मिनट और 54 से सुरू होकर 12 बचकर 20 मिनट और 49 सेकंड तक चलेगा दोस्तों 21 जनवरी 2019 का चंद ग्रहन पुसन चत्र और कर्गरासी में घटित होने वाला है इस कारण कर्गरासी वालगन और पुसन चत्र के जन्में लोगों के जीवन में इसका पूरा प्रभाव पड़ेगा इसलिए कर्गरासी वालगन और पुसन चत्र के जातकों को पूरी सावधानी बरतने की जरुरत होगी दोस्तों ये पूंड चंद ग्रहन भारत में दिखाई नहीं देगा ये चंद ग्रहन सिर्फ उत्री दच्छनी अमेरिका, अफरीका, आस्टेलिया, हंगरी, रोमानिया, बुलगारिया, सौधी अरब, इरान, इराक, तुर्की, अलजीरिया, नाइजीरिया, पुर्त गाल, इस चंद ग्रहन भारत में दिखाई नहीं देगा, इसलिए इसका सूतक काल भारत पे लागू नहीं होगा, लेकिन जिन देशों में ये चंद ग्रहन दिखाई देगा, वहां इसका सूतक काल ग्रहन लगने के 9 घंटे पहले ही सुरू हो जाएगा, हाला कि ये चंद ग्रहन भार रसब, कन्या, तुला, व्रश्चिक और मीनरासी इन लोगों के लिए यह चंद ग्रहन उत्तम फल देने वाला होगा इनको हर कार में सफलता मिलेगी आपकी आर्टिक इस्तिती भी काफी मजबूत होगी बहुत जल्द आपको कोई सुप समाचार भी मिल सकता है किसी पुराने दोस्त से मुलाकात हो सकती है, आपके प्रेम संबंधों में भी मदुर्ता आएगी, आने वाला समय आपके लिए बहुत ही अच्छा रहने वाला है और ये चंद ग्रहन मितुन, सिंग, धनू, मकर और कुम रासी वालों के लिए मद्यम फलदाई रहने वाला है इनके कुछ काम बनेंगे और कुछ कामों में रुकावट आएगी कैरियर में भी परवर्तन हो सकता है यात्रा के योग बनेंगे माता के लिए कस्टकारी रहेगा कुछ दिनों तक कोई भी बड़ा निवेस करने से बचें कुल मिला के ये चंद ग्रहन आप के लिए मिला जुला रहने वाला है साथ ही ये चंद ग्रहन करकरासी वालों के लिए कस्टकारी रहने वाला है क्योंकि ये चंदग्रहन करकरासी में घटित होने वाला है इसलिए आपको इस दोरान विशेश सावधानी रखनी होगी पैसों का लेन देन बहुत सो समझ करें इसी नए वेपार की ना सोचें नौकरी वालों का अपने उच अधिकारियों से भी मन मुटाव हो सकता है और रिस्तों के प्रतिला परवाही ना बढ़तें जीवन साती पर ध्यान दें साती स्वास समंद्री परिसानियों का भी सामना करना पड़ सकता है इसलिए करगरासी वालों को चंद ग्रहन के दौरान चंद्रमा के मंत्रों का जाप करना चाहिए और सिव जी की पूजा करें क्योंकि भोले नात ने चंद्रमा को अपने मस्तक पर धारन किया है इसलिए सिव जी की पूजा करने से विसेशला प्राप्त होगा साथ ही चंद ग्रहन समाप्त होने के बाद सफेद चीजों का दान अवस्य करें सफेद वस्तर चावल चीनी आठा आधी का दान जरूर करना चाहिए इससे पुन्ड फल की प्राप्ति होगी तो दोस्तों ये जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके अवस्य बताएं और अगर आपका कोई सवाल हो तो उसे कमेंट बॉक्स में अवस्य पूछ लें और इस वीडियो को एक लाइक जरूर दें साथी साथ इस वीडियो को फेस्बूप और वाटसब पे अपने दोस्तों और रिस्तेदारों के साथ अवस्य बताएं और हमारे यूट्यूप चैनल फर्ट बेस्ट मैजिक से जुड़ने के लिए रेड कलर के सस्क्राइब बटन को अवस्य क्लिक करें और साथी साथ घंटी का बटन दबा दें ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे फिर मुलाकात होगी किसी नई जानकारी के साथ धन्यवाद